Prabhu Yeshu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। कई सालों पहले की बात है, एक मशहूर जेल खाना था और अब तो उसको ढा दिया है, लेकिन उसके उस एक उसके भी पुराने एक सेक्शन की बिल्डिंग की कहानी है। और कई लोग इसकी कहानियों को याद रखते हैं, लेकिन एक आखिरी कहानी थी इस जेल से रिलेटेड, जो एक बहुत दुखदाई घटना को बताती है। तो जो आखिरी इस हाँ इस बिल्डिंग में जो था फांसी दी जाती थी और मृत्युदंड बेसिकली इस बिल्डिंग में दिया जाता था और ये जेल से लगा हुआ था और ये पुराना बिल्डिंग था। और जो आखिरी इसमें जिसको फांसी दी गई, जिसका एग्जीक्यूशन हुआ, वो एक गरीब स्त्री थी और इसको मृत्युदंड को इसने भयानक क्राइम किया था, उसके कारण इसको मृत्युदंड दिया गया था। और ये तो नहीं पता क्या था, लेकिन जहाँ तक मैं समझता हूँ कि कोई हत्या या मल्टीपल हत्या का दोष इस पर था। और अगले दिन सुबह सात बजे इसकी सज़ा पूरी होनी थी। और जब कभी किसी कैदी को फांसी दी जाती थी तो उसको उस रात एक विशेष रूम में लाकर उसको वहीं सोने को देते थे। और जब सुबह छः बजे तो वहाँ की जो वार्डन थी और वार्डन के साथ जो और फीमेल ऑफिसर्स थे, महिला ऑफिसर्स थी, वो वहाँ पर गए और उन्होंने देखा कि ये बहुत आराम से सो रही है, गहरी नींद में सो रही है और सोते सोते वो बीच बीच में मुस्का मुस्कुरा भी रही है। और ये देखकर वार्डन और जो उनके साथ टीम थी, उनकी इच्छा नहीं हुई कि इसको और उठाए। उन्होंने सोचा इसको और थोड़ी देर हम सोने देते हैं, क्योंकि अब एक घंटा बचा था इस दुनिया में उसके आखिरी क्षण का।
तो उन्होंने सोचा कि <clears throat> एक और आधा घंटा इसको सोने देते हैं। और जब वापस आए तो तब भी वो बहुत खामोशी से और गहरी नींद में सो रही थी। वो तो बाद में जब उन्होंने उसको उठाया और पता चला कि वो वास्तव में उस समय स्वप्न देख रही थी और शायद इन्हीं दिनों में वो अपने पिछले जीवन के बारे में बार बार सोचती होगी तो ये सब स्वप्न के रूप में उसके सामने आ रहा था। और उसने ये, खैर जैसे मैंने बताया, उठने के बाद उनको बताया, जब उन्होंने पूछा कि तो क्यों मुस्कुरा रही थी। तो वो अपने बचपन के दृश्य उसके सामने आए, उसके गाँव के बारे में, जहाँ पर वो बहुत शांति से और खुश अपने माता पिता भाई बहनों के साथ रहती थी। और वो मासूम दिन जब वो खेत और बगीचों में फूलों को इकट्ठा करती थी और गर्मियों की शामों में उन शांत गलियों में वो घुमा करती थी जब बचपन में थी। तो खैर जब ये वार्डन और जो टीम उसको देख रहे थे आखिरी क्षणों में उसको उठाने से पहले उनके आँखों में भी पानी आ गया। वो लोग भी रोने लगे कि इतनी शांति से सो रही है, अब कुछ ही दिन में, कुछ ही कुछ ही, सॉरी माफ करना, कुछ ही क्षण में अब एक भयानक सच्चाई का सामना इसको करना पड़ेगा। और जब हम इसे उठाएँगे तो कैसे उस बात को ये ग्रहण कर पाएगी, जबकि उसको मालूम था, लेकिन एकदम जब वो क्षण सामने आता है व्यक्ति के कि अब मुझे मरना है और मृत्यु दंड लेते हुए मरना है, तो खैर उनकी ड्यूटी थी, उन्होंने उसको उठाया और जब वो उठी और थोड़ी देर बातचीत की और फिर वो रियलिटी, वो सच्चाई कि अब मुझे ले लिया जाएगा फांसी के लिए। और जब ये बात सामने एकदम पड़ी उसके, तब वो इतनी जोर <clears throat> से चीखने लगी कि लोग बाद में बताते थे कि हम भूल नहीं सकते कैसे वो चीख रही थी।
जो कुछ समय पहले शांति से सो रही थी, मुस्कुरा रही थी, गहरे सपनों में थी, लेकिन अब उठकर जब सच्चाई सामने आई तो वो भी सहन नहीं कर पाई। बहुत ज़ोर ज़ोर से चीखने लगी। और यही बात दुनिया के साथ होगी। लोग अपने संसारिक जीवन में चलते चले जाते हैं, अपने स्वप्नों में चल, चलते चले जाते हैं, लेकिन एक दिन आएगा जब सच्चाई का सामना हर एक व्यक्ति को करना पड़ेगा कि हर व्यक्ति पाप के कारण दोष में है, न्याय के अधीन है और अनंत अनंत काल का उसको निर्णय लेना है। अनंत काल कहाँ बिताएगा वो व्यक्ति, कहाँ बिताएगी? ये सच्चाई जब सामने आती है तो व्यक्ति को पता चलता है कि अब मैं एक गहरी नींद में या सपने में नहीं रह सकता। प्रकाशित वाक्य जो Bible की आखिरी पुस्तक है, उसमें हम पढ़ते हैं जब कुछ लोगों को वो सच्चाई सामने आएगी और परमेश्वर का न्याय इस पृथ्वी पर प्रकट होगा तो लिखा है, और पृथ्वी के राजा और प्रधान और सरदार और धनवान और सामर्थी लोग और हरेक दास और हरेक स्वतंत्र पहाड़ों की खोहों में और चट्टानों में जा छिपे और पहाड़ों और चट्टानों से कहने लगे कि हम पर गिर पड़ो और हमें उसके मुँह से, चेहरे से जो सिंहासन पर बैठा है और मेमने के प्रकोप से छिपा लो, क्योंकि उनके प्रकोप का भयानक दिन आ पहुँचा है और कौन ठहर सकता है। उस दिन वो पहाड़ों और चट्टानों से कहेंगे, हम पर गिर जाओ, हमें परमेश्वर के क्रोध से बचाओ, परमेश्वर के मेमने के क्रोध से बचाओ। Prabhu Yeshu को परमेश्वर का मेमना कहा गया है, क्योंकि मेमने की तरह वो कलवरी के क्रूस पर हमारे पापों के लिए वध किया गया। इसलिए आज जरूरी है कि आज पापी भागकर Prabhu Yeshu में शरण ले ले। ऐसा ना हो कि जो आने वाला क्रोध है उसके शिकार आप पड़ जाओ। आज परमेश्वर मौका देता है, पापी को मौका देता है, पश्चाताप का मौका देता है, क्षमा को प्रदान करता है, अगर पापी सच्चे हृदय से पश्चाताप करता है। परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश न हो परंतु अनंत जीवन पाए। जो पुत्र पर विश्वास करता है अनंत जीवन उसका है, परंतु जो पुत्र को नहीं मानता, जो पुत्र की नहीं मानता, वह जीवन को नहीं देखेगा, परंतु परमेश्वर का क्रोध उस पर रहता है। एक दृष्टांत Bible में दिया गया है मत्ती 22 में, उसमें जो रेलेवेंट पोर्शन है वो मैं आपको पढ़ के बताऊंगा कि कैसे एक व्यक्ति जो परमेश्वर की चेतावनी को हल्का लेता है, सच्चाई उसके सामने एक दिन आ जाती है। ये दृष्टांत के रूप में है और ये Prabhu Yeshu ने खुद कहा, खुद ये दृष्टांत बताया। तो मैं कुछ इसमें से पढ़ के आपको बताता हूं। इस पर Yeshu फिर उनसे दृष्टांतों में कहने लगा, स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है जिसने अपने पुत्र का ब्याह किया और उसने अपने दासों को भेजा कि नेवताहारियों को ब्याह के बोझ, ब्याह के भोज में बुलाए, परंतु उन्होंने आना ना चाहा। फिर उसने और दासों को यह कहकर भेजा कि नेवताहारियों से कहो, देखो मैं भोज तैयार कर चुका हूं। फिर आगे है, और सब कुछ तैयार है, ब्याह के भोज में आ जाओ। परंतु वे बेपरवाही करके चल दिए, कोई अपने खेत को, कोई अपने व्यापार को। औरों ने जो बचे रहे थे उसके दासों को पकड़कर उनका अनादर किया और मार डाला। राजा ने क्रोध किया और अपनी सेना भेजकर उन हत्यारों को नाश किया और उनके नगर को फूंक दिया। तब उसने अपने दासों से कहा, ब्याह का भोज तो तैयार है, परंतु नेवताहारी योग्य न ठहरे।
इसलिए चौराहों में जाओ और जितने लोग तुम्हें मिले, सबको ब्याह के भोज में बुला लाओ। सो उन दासों ने सड़कों पर जाकर क्या बुरे क्या भले जितने मिले सबको इकट्ठा किया और ब्याह का घर जेवनहारों से भर गया। जब राजा जेवनहारों को देखने को भीतर गया तो उसने वहाँ एक मनुष्य को देखा जो ब्याह का वस्त्र नहीं पहने था। उसने उससे पूछा, हे मित्र, तू ब्याह का वस्त्र पहने बिना यहाँ क्यों आ गया? उसका मुँह बंद हो गया। तब राजा ने सेवकों से कहा, इसके हाथ पाँव बांधकर उसे बाहर अंधियारे में डाल दो, वहाँ रोना और दांत पीसना होगा। परमेश्वर ने सबको न्योता दिया है। वैसे ही जैसे राजा ने सबको न्योता दिया था अपने बेटे के विवाह के भोज में। लेकिन लोगों ने नजरअंदाज किया। राजा के दासों का भी मजाक बनाया, कुछों को मार दिया और तब राजा ने उन दुष्टों का न्याय किया। और फिर और जो न्योता में नहीं थे, उन सबको न्योता दिया, सड़क पे, चौराहों पर, चाहे बुरे चाहे भले, सबको बुलाया कि तुम लोग आ जाओ। जिनको बुलाया वो योग्य नहीं थे। अब जो अयोग्य है वो आ जाओ। और राजा ने सबको, राजा के दास गए और जो भी मिला उन सबको न्योता दिया और सब आए, सबको वस्त्र दिए राजा ने कि उसके बेटे के विवाह में सब अच्छे दिख सके। और तब एक व्यक्ति को देखा राजा ने जो विवाह का वस्त्र पहने हुए नहीं था, और जबकि राजा ने ही सबके वस्त्र का इंतजाम किया था। तो राजा ने पूछा कि मित्र, तू ऐसे कैसे आ गया बिना अपने विवाह के वस्त्र के? और वो व्यक्ति का मुँह बंद हो गया। वो ये भी नहीं कह सकता था मेरे पास था नहीं, क्योंकि राजा ने सबको दिया था। और तब राजा कहता है, इसके हाथ पाँव बांधकर उसे बाहर अंधियारे में डाल दो, वहाँ रोना और दांतों का पीसना होगा। वो स्त्री जिसको फांसी मिली थी वो तो सिर्फ एक शारीरिक मृत्यु थी, लेकिन जब आत्मा उस जगह में डाली जाएगी जहाँ पर रोना और दांतों का पीसना है, वो आत्मिक मृत्यु है। या Bible कहती है उसको दूसरी मृत्यु। और इस दृष्टांत Prabhu Yishu ने एक सत्य हम समझ सके इसलिए बताया। सबके लिए राजा ने विवाह के वस्त्र दिए, लेकिन इस आदमी ने पहनना ना चाहा, ना पसंद किया।
परमेश्वर खुद उद्धार के वस्त्र, धार्मिकता के वस्त्र हर पापी को देता है जो उसके पास आता है। जो भी पापी पश्चाताप करता है और Prabhu Yeshu पर विश्वास करता है, उसको परमेश्वर उद्धार के वस्त्र देता है। पापी का पाप और नंगापन परमेश्वर के अनुग्रह में ढांप दिया जाता है। कलवरी के क्रूस पर जहाँ Prabhu Yishu मसीह ने मेरे और आपके पापों के लिए दुख उठाया, तो उसने वास्तव में क्या किया? हमारे पाप का चोगा उसने अपने ऊपर ले लिया, उसने पहन लिया और सजा सह ली। और अब हमें वो उद्धार का वस्त्र, मासूमियत का वस्त्र, धार्मिकता का वस्त्र पहनाता है। वो मृतकों में से तीसरे दिन जी उठा और जीवित परमेश्वर है। और उसका ये दिया हुआ उद्धार, या जो उद्धार वो देता है, जो अनुग्रह वो आपके सामने प्रस्तुत करता है, जो न्योता आपको देता है, इसको इनकार करना, इसमें परमेश्वर को दुख तो निश्चित रूप से होगा, लेकिन नुकसान आपका ही होगा। नुकसान उसी व्यक्ति का होगा जो न्योता को नकारता है, जो परमेश्वर के प्रेम को रिजेक्ट करता है, इनकार करता है। तो इसलिए प्रार्थना कीजिए सच्चे हृदय से, स्वप्न की दुनिया से उठना होगा। सच्चाई बहुत शीघ्र सामने आने वाली है, इसलिए अपने आप को तैयार करें और परमेश्वर से मिलने के लिए तैयार हो जाए। Prabhu Yeshu से प्रार्थना कीजिए। Prabhu Yeshu आपको आशीष दे।